Hello everyone, welcome to your own channel the Edu Excel and e learning platform. और जैसा कि आप लोगों को पता है, हमने यूट्यूब पर क्लासेस स्टार्ट की थी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था, रोज मैथ्स की क्लास आपको मिलेगी और उसके पैरेलल में या तो आपको फिजिक्स की क्लास या केमिस्ट्री की क्लास या फिर बायोलॉजी की क्लास। जब आप चैनल पर जाओगे और वीडियोस में जाकर के प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ आपको चार प्लेलिस्ट अवेलेबल होती हुई दिखाई देंगी। एक eleventh slash JEE mains AMU BTech के नाम से, एक twelfth slash J double E mains AMU BTech के नाम से, एक इलेवेंथ स्लैश नीट के नाम से और एक ट्वेल्थ स्लैश नीट के नाम से। जो इलेवन ट्वेल्थ एएमयू बीटेक वाली प्लेलिस्ट है वहाँ पर आपको इलेवेंथ का मटेरियल मिलेगा और जो ट्वेल्थ वाली प्लेलिस्ट है वहाँ पर आपको ट्वेल्थ का मटेरियल मिलेगा और नीट वाली प्लेलिस्ट में आपका बायोलॉजी का जो है वो मटेरियल वहाँ पर प्रोवाइड होगा और सारी वीडियोस वहाँ पर प्रोवाइड होंगी। रोज का जो सेशन चल रहा है वो इस तरीके से चल रहा है कि रोज आपकी मैथ्स की क्लास आ रही है और उसके साथ साथ अभी फिलहाल में पैरेलल में फिजिक्स की वीडियोस अपलोड होती हुई दिखाई दे रही है। कुछ दिन बाद आपको नीट वाली प्लेलिस्ट में बायोलॉजी की वीडियोस भी अवेलेबल करा दी जाएँगी और कुछ टाइम बाद केमिस्ट्री की वीडियोस भी अवेलेबल करा दी जाएँगी। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, अगर मैं मैथ्स की बात करूँ तो एज अ Mathematics मेंटोर इस प्लेटफॉर्म पर मैं आपके साथ हूँ और हमने क्लास 11 का बिल्कुल बेसिक एक चैप्टर स्टार्ट किया था, जो चैप्टर नंबर 1 है सेट्स, और ये मान करके किया था कि टेंथ के बाद जब बच्चा आता है तो उसे एक ड्रास्टिक चेंज दिखाई देता है टेंथ नाइन्थ में जो मैथ्स वो पढ़ करके आया है उसमें और इलेवन ट्वेल्थ में जो वो मैथ्स पढ़ने वाला है उसमें। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर लेक्चर्स लिए जा रहे हैं और वैसे ही मैं काम कर रहा हूँ। मेरे दिमाग में बहुत अच्छे से कि आप अभी टेंथ से पास आउट होकर के आए हो तो मुझे बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करना है और आपको एंड में एडवांस तक लेकर के जाना है। तो एक तरीके से हमारी बेसिक मैथ्स चल रही है जहाँ हम आपका इलेवेंथ का बेस बना रहे हैं। यहाँ मैंने सेट्स लगभग पूरा कंप्लीट कर दिया है जो छह वीडियोस में अवेलेबल है। आज हम चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करेंगे, Relation and फंक्शन। तो बेटा आज स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ, ये Relation and फंक्शन की फर्स्ट वीडियो है और इसके बाद what is relation, relation क्या होता है, कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होते हैं, फंक्शंस क्या होते हैं, ये आपको तीन चार वीडियोस में बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होने वाले हैं। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए मैं स्टार्ट करता हूँ। हेलो एवरीवन, ओके, तो दिस इज अबाउट मी। जैसा कि आप जानते हो, मेरा नाम है Zaid Anwar. I am your mathematics mentor at this particular platform, HOD of mathematics at Yasir Ali classes and EduExcel also. Seven years of teaching experience है बेटा पढ़ाते हुए। मैंने diploma in mechanical engineering pass out किया हुआ है from Aligarh Muslim University. I am the associate member of Institution of Engineers India. I am also graduated from the Institution of Engineers India. I am also chartered engineer from the Institution of Engineers India. I am the author of the Rank Pro of Mathematical portion. और मेरे बारे में और जानने के लिए you can search me on Google as well as on YouTube as the best teacher of quantitative aptitude in Aligarh.
जब आप best teacher of quantitative aptitude in Aligarh डालोगे, चाहे तो आप गूगल पे डालो, चाहे तो आप यूट्यूब पे डालो, तो आपको मेरे बारे में फर्दर इंफॉर्मेशन वहां से मिल जाएगी। ओके, तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए मैं स्टार्ट करता हूं। टॉपिक है आज का हमारा relation and functions class 11 का मैथमेटिक्स बाय मी। ओके, और इस टॉपिक को समझने से पहले हम सबसे पहले समझेंगे, हम सबसे पहले समझेंगे about ordered pair. Okay, ordered pair के बारे में हम जानेंगे कि व्हाट इज ऑर्डर्ड पेयर, क्योंकि यही हमारा Relation का बेस है, यही हमारा कार्टेशियन प्रोडक्ट का बेस है और यही हमारा फंक्शन का बेस है। अब क्या-क्या आपस में लिंक है वो मैं समझा दे रहा हूं। अगर आपको ऑर्डर्ड पेयर समझ में आ गया तो फिर आप मूव कर जाओगे कार्टेशियन प्रोडक्ट की तरफ, कार्टेशियन प्रोडक्ट समझ लोगे। और अगर आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट समझ में आ गया तो आप मूव कर जाओगे Relation की तरफ, और अगर आपको Relation समझ में आ गया तो आप मूव कर जाओगे फंक्शन की तरफ। यह बात समझने वाली है। अक्सर टीचर्स को मैंने देखा है और स्टूडेंट्स को भी मैंने देखा है, वो फंक्शन पहले समझने की कोशिश करते हैं, जो बिल्कुल गलत बेस है, गलत कॉन्सेप्ट है। ऐसा नहीं करेंगे, ना ही ऐसा हो सकता। आपको फंक्शन पे जाने से पहले तीन स्टेप और फुलफिल करने हैं। उसमें से जो पहला स्टेप है उसका नाम है ऑर्डर्ड पेयर। आज की क्लास में इनमें से दो चीजें मैं आपको क्लियर कराऊंगा, ऑर्डर्ड पेयर और कार्टेशियन प्रोडक्ट। अगर आपको ऑर्डर्ड पेयर समझ में आता है, ऑर्डर्ड पेयर आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया, उसका बेस आपको क्रिस्टल क्लियर है, तो मान लीजिए आप कार्टेशियन प्रोडक्ट को समझ पाएंगे। और एक बार आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट समझ में आ गया तो फिर आप Relation को समझ पाएंगे। अगर आपको Relation क्लियर हो गई, ordered pair, Cartesian product and then relation, उसके बाद हम फंक्शन को समझने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो हमारा अल्टीमेट एम जो है वो फंक्शन है, क्योंकि फंक्शन ही चलता रहेगा पूरी 11th की मैथमेटिक्स में और 12th की मैथमेटिक्स में। तो उस फंक्शन पे पहुंचने के लिए इतनी जल्दबाजी नहीं कर सकते, पहले उसका बेस क्लियर करेंगे, पहला हम ऑर्डर्ड पेयर समझेंगे। ओके, ऑर्डर्ड पेयर समझने से पहले मैं लिख रहा हूं a pair of shoes, a pair of shoes या a pair of socks, a pair of socks. आपके पास शूज का एक पेयर है, आपके पास सॉक्स का एक पेयर है। अगर आपके पास शूज है तो अगर मैं आपको एक शू दे दूं, ओके, उन दो में से लेफ्ट पैर का शू मैं आपको दे दूं तो आपके किसी काम का नहीं है, आप वो रख करके कुछ नहीं कर सकते। या फिर मैं आपको राइट पैर का शू दे दूं, वो भी आपके किसी काम का नहीं है। तो पेयर का मतलब ही यही है, जब दोनों शू साथ में मैं दूँगा, लेफ्ट का भी और राइट का भी, तभी आपके काम आने वाला है। या पेयर ऑफ सॉक्स, जब मैं दोनों पेयर एक साथ दूँगा, लेफ्ट का भी और राइट का भी, तभी आपके काम आने वाला है। उसी तरीके से जो ऑर्डर्ड पेयर है, ऑर्डर्ड पेयर का मतलब इसमें जो नंबर है उसका स्टैंडर्ड फॉर्मेट, उस नंबर का standard format A comma B की फॉर्म में होगा, ए कॉमा बी, और इस तरीके से वो राउंड ब्रैकेट में बंद होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने लिखा, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखता हूँ थ्री कॉमा फाइव, तो ये एक ऑर्डर्ड पेयर है। मैं लिखता हूँ फोर कॉमा सिक्स, ये एक ऑर्डर्ड पेयर है। यानी आप अगर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस इस ग्राफ पर कोई भी पॉइंट मार्क करते हो या कोई भी पॉइंट यहाँ मार्क करते हो तो वो ऑर्डर्ड पेयर की शक्ल में ही मार्क होगा। Let us suppose that आपने यहाँ मार्क कर दिया टू कॉमा फोर, तो दिस इज ऑर्डर्ड पेयर। ये क्या है हमारा? This is ordered pair. तो कोई भी पॉइंट अगर आपको कार्टेशियन प्लेन में दिखाना है तो वो ऑर्डर्ड पेयर ही होता है। ऑर्डर्ड पेयर का फॉर्मेट कैसा है, दिखता कैसा है, वो ए कॉमा बी की फॉर्म में होगा, या बहुत सारी बुक्स में उसको हमने एक्स कॉमा वाई का फॉर्मेट भी दिया हुआ है, ठीक है, एक्स कॉमा वाई का फॉर्मेट भी दिया हुआ है। एक्स और वाई हमारे दो नंबर्स हैं और वो राउंड ब्रैकेट में बंद होगा, ठीक है। तो अगर कोई भी पॉइंट कार्टेशियन प्लेन में आप, अ, मार्क कर रहे हो, ग्राफ बना रहे हो, तो वो ऑर्डर्ड पेयर ही होता है। This is all about ordered pair. उम्मीद है आपको ये ऑर्डर्ड पेयर समझ में आ गया होगा। कहीं भी अगर मैं टू कॉमा थ्री लिख दूँ, कहीं भी अगर मैं फोर कॉमा सिक्स लिख दूँ, तो ये आप समझ जाओगे this is what, this is ordered pair, ये हमारा ऑर्डर्ड पेयर है। ओके, अब अगर हमें ऑर्डर्ड पेयर समझ में आ गए तो चैप्टर का पहला टॉपिक भी क्लियर हो जाना चाहिए, that is Cartesian product. Cartesian product क्या होता है उसको हम समझते हैं। उम्मीद है ये क्लियर हो गया होगा। Please pause the video and note it. Okay, अब इसी के साथ मैं आगे बढ़ता हूँ। पहला टॉपिक है हमारा Cartesian product of sets. Okay, Cartesian product of sets क्या है, एक एक डेफिनेशन को बहुत अच्छे से देखेंगे, समझेंगे और उसके बाद इस पे हम काम करेंगे। Okay, Cartesian product of sets क्या है, इसके लिए पहला point, given two non empty sets. आपके पास दो नॉन एम्प्टी सेट्स हैं। नॉन एम्प्टी सेट्स का मतलब जो एम्प्टी नहीं है, उनका नाम है पी और क्यू। अब अगर आपको इस पी और क्यू के लिए कार्टेशियन प्रोडक्ट नोट करना है तो आप लिखोगे पी क्रॉस क्यू। इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं, इसको हम लोग पढ़ते हैं पी cross Q, this is Cartesian product. अभी मैं सिर्फ बता रहा हूँ कार्टेशियन प्रोडक्ट को लिखते कैसे हैं, हाउ टू डिनोट, डिनोट कैसे करते हैं। अगर मेरे पास P और Q दो नॉन एम्प्टी सेट है जो एम्प्टी नहीं है, तो उनका कार्टेशियन प्रोडक्ट मुझे लिखना है तो कैसे डिनोट करूँगा, P क्रॉस Q करके। ओके, तो this is P cross Q। Okay, अब P क्रॉस Q में क्या आएगा, is the set of all ordered pair, सारे ऑर्डर्ड पेयर का सेट है ये, ठीक है। यानी इस P क्रॉस के Q के अंदर हम सब ऑर्डर्ड पेयर लिखने वाले हैं, और ऑर्डर्ड पेयर के लिए एलिमेंट्स कहां से उठाएँगे, P से और Q से। अगर मैं सेट बिल्डर फॉर्म में P क्रॉस Q को डिफाइन करूँ तो इस P क्रॉस Q के अंदर जो एलिमेंट आएगा वो P कॉमा Q की फॉर्म में आएगा, सच that जो P है वो बिलोंग करेगा सेट P से और जो Q है वो बिलोंग करेगा सेट Q से। This is the set builder form of P cross Q. ये P क्रॉस Q का सेट बिल्डर फॉर्म है। ओके, P कॉमा Q के फॉर्म में एलिमेंट्स होना चाहिए, यानी ऑर्डर्ड फॉर्म, ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में एलिमेंट्स होना चाहिए। ऑर्डर्ड पेयर का जो फर्स्ट एलिमेंट होगा डेट इज P, वो आपको सेट P से लेना है, और जो सेकंड एलिमेंट होगा डेट इज Q, वो आपको सेट Q से लेना है। ओके, फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के तौर पर अगर मैं आपको यहाँ दिखाऊं तो लेट अस से हमारे पास कोई P सेट है, उसके अंदर एलिमेंट है वन कॉमा टू, एक हमारे पास Q सेट है, उसके अंदर एलिमेंट है थ्री कॉमा फोर, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर दो नॉन एम्प्टी सेट ले लिए हैं जो खाली नहीं है, एक है P वन कॉमा टू, एक है Q थ्री कॉमा फोर। अगर मैं नंबर ऑफ एलिमेंट P में कितने हैं इसकी बात करूँ तो दो एलिमेंट है P में, और अगर मैं Q में कितने एलिमेंट है इसकी बात करूँ तो Q में भी हमारे पास दो एलिमेंट है। ओके, P के अंदर वन कॉमा टू है, Q के पास थ्री कॉमा फोर है, P में कितने एलिमेंट है दो, और Q में कितने एलिमेंट है दो। अगर मैं P क्रॉस Q लिखता हूँ तो एक तो मुझे ऑर्डर्ड पेयर चाहिए, ऑर्डर्ड पेयर चाहिए, और पहला एलिमेंट सेट P से उठाना है, दूसरा Q से। ओके, तो पहला वन, वन को उठाएँगे तो वन का पेयर थ्री के साथ बन रहा है वन कॉमा थ्री, और वन का पेयर फोर के भी साथ बन रहा है वन कॉमा फोर, ठीक है। अब टू को उठाएँगे, टू का पेयर थ्री के साथ बनेगा टू कॉमा थ्री, और टू का पेयर फोर के भी साथ बनेगा two comma four. This is our P cross Q, ये हमारा P क्रॉस Q है, ठीक है। अब अगर आपको Q क्रॉस, मैं बोलूं कि यहाँ पर Q क्रॉस P लिख करके दिखाओ, Q क्रॉस P, अब डेफिनेशन बदल गई है। Q क्रॉस P का मतलब अब पहला एलिमेंट आपको Q से उठाना पड़ेगा, यानी आप थ्री को पहले लेंगे, थ्री का पेयर वन के साथ three comma one and then two के साथ, three comma one and then three comma two. अब फोर का पेयर वन के साथ और टू के साथ, फोर कॉमा वन और फोर कॉमा टू। तो देखो इससे यह भी क्लियर हो गया कि P क्रॉस Q और Q क्रॉस P दोनों इक्वल नहीं हो सकते, दोनों सेट अलग-अलग होंगे। P cross Q is not equal to Q cross P. ये दोनों ही सेट हमारे कैसे हैं? ये दोनों ही सेट हमारे अलग-अलग है। यहां हमारे पास P में दो एलिमेंट थे, Q में भी दो एलिमेंट थे। P cross Q में कितने? एक, दो, तीन, चार। Q cross P में कितने? Q cross P में भी एक, दो, तीन और चार। यानी अगर मुझे number of element P cross Q में लिखना है, number of element in P cross Q that will be equal to number of element in P multiply by number of element in Q। यानी P में कितने एलिमेंट है और Q में कितने एलिमेंट है। अब P में हमारे एलिमेंट थे दो, तो दो ये हो गए, और Q में हमारे एलिमेंट भी दो थे, तो टू टू जा फोर, चार एलिमेंट हो गए हमारे P cross Q में। तो याद रखिएगा P cross Q में नंबर ऑफ एलिमेंट अगर निकालना है तो आप देखोगे नंबर ऑफ एलिमेंट P में कितने multiply by number of element Q में कितने। एक बार दोबारा से समझा रहा हूं, ये बेस है। मैंने क्या बताया, अगर आपको ऑर्डर्ड पेयर क्लियर है तभी आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट क्लियर हो सकता है। आपने दो सेट लेने, एक सेट है P और एक सेट है Q, दोनों सेट नॉन एम्प्टी सेट है, यानी ऐसे सेट है जो एम्प्टी नहीं है। ओके, अब अगर आप P cross Q लिखना चाहते हो तो P cross Q में आप सारे ऑर्डर्ड पेयर लिखोगे। ओके, पहला एलिमेंट P से उठाओगे और दूसरा एलिमेंट Q से उठाओगे। जबकि अगर आप Q cross P लिखना चाहते हो तो Q cross P में भी आप ऑर्डर्ड पेयर लिखना चाहते हो, लेकिन इस बार पहला एलिमेंट आपको Q से लेना पड़ेगा और दूसरा एलिमेंट आपको P से लेना पड़ेगा। इसीलिए P cross Q और Q cross P दोनों अलग-अलग सेट्स आते हैं। ओके, अगर आपके पास P में एलिमेंट है N और M में एलिमेंट्स है N, तो P cross Q में जो एलिमेंट होंगे वो होंगे M into N। Okay, जैसे अगर आपको P cross Q में एलिमेंट निकालने हैं तो number of element in P देखो, multiply by number of element of Q देखो। वही सारी चीजें यहां पर लिखी हुई है, मैं एक बार पढ़ के आपको बता दे रहा हूं। पॉइंट नंबर टू बोल रहा है अगर P और Q में से कोई भी एक नल सेट है तो P cross Q will also be an empty set. बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यानी अगर आप किसी भी सेट का क्रॉस फाई के साथ निकालते हो तो आंसर will be phi. याद रखिएगा, किसी भी सेट का क्रॉस आप एक एम्प्टी सेट के साथ निकालते हो तो आंसर फाई आएगा। जैसे मैंने बोला आपके पास बी कोई सेट है, उसका कार्टेशियन प्रोडक्ट फाई के साथ क्या होगा, आंसर is phi, phi होगा। दोनों सेट आपके नॉन एम्प्टी होने चाहिए। अगर कोई एक सेट भी एम्प्टी है तो कार्टेशियन प्रोडक्ट की वैल्यू भी एम्प्टी सेट ही आएगी। ओके, अब कुछ रिमार्क्स हैं जो आपको याद रखने हैं। Point number one, two ordered pair are equal. अगर आप दो ऑर्डर्ड पेयर को बोल रहे हो कि ये इक्वल है, वो तभी हो सकते हैं जब उनका पहला और दूसरा एलिमेंट इक्वल हो, पहला एलिमेंट भी इक्वल हो और सेकंड एलिमेंट भी इक्वल हो। अगर दो ऑर्डर्ड पेयर को इक्वल दिखाना है तो उनका पहला और दूसरा एलिमेंट इक्वल होने चाहिए। If there are P element in A, अगर सेट ए में पी एलिमेंट है और सेट बी में क्यू एलिमेंट है तो ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट होंगे, पी इंटू क्यू। ये बात मैं आपको यहां पर बता चुका हूं। Okay, next, if A and B are non empty sets, अगर ए और बी हमारे नॉन एम्प्टी सेट्स हैं आइदर ए और बी इज इनफाइनाइट, और ए और बी में से कोई एक इनफाइनाइट है, तो ए क्रॉस बी की वैल्यू कैसे लिखी जाएगी वो मैं आपको आगे बताऊंगा। फोर्थ सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपके पास कोई सेट ए है और आप A cross A cross A लिखना चाहते हो तो उसके अंदर element A comma B comma C की फॉर्म में आएंगे और A comma B comma C तीनों एलिमेंट ए से बिलोंग कर रहे होंगे। ओके, और A comma B comma C को हम क्या बोलते हैं, ये ऑर्डर्ड पेयर की जगह इसको ऑर्डर्ड ट्रिपलेट बोलेंगे क्योंकि यहां पर तीन एलिमेंट आ चुके हैं। उम्मीद है क्लैरिटी आ गई होगी। Please pause the video and note it. आगे बात करते हैं। ओके, इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट में यही सारी बातों के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, आइए उन एग्जाम्पल्स को डिटेल में हम लोग समझते हैं। ओके, देखिए यहां पर हमारे पास कोई सेट ए है और ए सेट के अंदर डीएल है, एमपी है और केए है। और डीएल का मतलब है दिल्ली से, एमपी का मतलब है मध्य प्रदेश से और केए का मतलब है कर्नाटक से। बी के अंदर उन सिटीज के कोड्स दिए हुए हैं, that is 01, 02, 03। Okay, अब if the three states Delhi, Madhya Pradesh and Karnataka were making codes for the license plates of the bicycles with the restriction that code begins with an element from set A. Her code तभी होगा जब आप, यानी पहला एलिमेंट आपको ए से लेना है, तो हमारे पास क्या-क्या पेयर बन सकते हैं। तो कुल मिला के आपसे ए क्रॉस बी पूछ रहा है, ए क्रॉस बी, ठीक है। तो पहले डीएल के साथ जोड़ देंगे, ये आ गया हमारा डीएल जीरो वन, फिर आ जाएगा डीएल जीरो टू, फिर आ जाएगा डीएल जीरो थ्री, ठीक है। एक आ जाएगा हमारा DL zero one, DL zero two, DL zero three, है ना। ये हो गया एक ऑर्डर्ड पेयर, एक ऑर्डर्ड पेयर ये हो गया, एक ऑर्डर्ड पेयर ये हो गया। उसके बाद एमपी के साथ एमपी जीरो वन, एमपी जीरो टू और एमपी जीरो थ्री, ये हो गए हमारे तीन ऑर्डर्ड पेयर। फिर के के साथ के जीरो वन, के जीरो टू और के जीरो थ्री, बिल्कुल इसी तरीके से हमने लिखना आपको सिखाया था। तो ए क्रॉस बी में ये सारे आ जाएंगे, वही लिखा हुआ है the available pairs are DL zero one, DL zero two, DL zero three, पहले दिल्ली के साथ ले लिया, फिर MP zero one, MP zero two, zero two, MP zero three Madhya Pradesh के साथ ले लिया, फिर के जीरो वन, के जीरो टू, के जीरो थ्री यानी कर्नाटक के साथ ले लिया। ये सारे ए क्रॉस बी हैं। ओके, अब ए क्रॉस बी के अंदर वही जैसा मैंने ऊपर लिखा है वो आ गया। It can be easily seen that there will be nine such pair, ऐसे नौ पेयर आए। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह इस सेट में तीन एलिमेंट है और इस सेट में भी तीन एलिमेंट है, तो कार्टेशियन प्रोडक्ट में कितने होंगे? थ्री थ्री जा नाइन, नौ एलिमेंट होंगे, इसलिए हमें नौ ऐसे पेयर दिखाई दे रहे हैं। Also note that the order in which these element are pair is crucial. For example, the code DL comma zero one will not be same as the code zero one DL.
ये और ये दोनों बातें अलग हैं। ये बात तब है जब आप डीएल सेट वन से ले रहे हो और ये बात तब है जब आप ये सेट बी से ले रहे हो। ओके, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। उसी तरीके से एक एग्जांपल यहां ने ये दिया हुआ है। ओके, अब बात करते हैं हम क्वेश्चंस पर। तो हमें दो चीजें बहुत क्रिस्टल क्लियर हो गई। मैंने आपको समझाया था हम फंक्शंस पर नहीं पहुंच सकते, फंक्शंस पर जाना बहुत दूर की बात है। पहले हमें ऑर्डर्ड पेयर समझना होगा, जो हमने समझा। कोई भी नंबर अगर आप ए कॉमा बी की फॉर्म में लिखते हो तो वो ऑर्डर्ड पेयर होता है। अगर आपको ऑर्डर्ड पेयर क्लियर है तब आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट समझना होगा। अगर ए और बी हमारे पास दो नॉन एम्प्टी सेट है, ओके, तो हम ए क्रॉस बी लिखेंगे, that is Cartesian product, A से बी की तरफ। ए कॉमा बी यानी ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में आएगा, लेकिन आपको पहला एलिमेंट सेट ए से उठाना है और दूसरा एलिमेंट सेट बी से उठाना है। ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए दोनों अलग-अलग बातें हैं। अगर आपको ए क्रॉस बी में नंबर ऑफ एलिमेंट पता लगाने हैं तो number of element in A में कितने multiply by number of element in B में कितने। ओके, अब बात करते हैं हम इसी के बेस पर क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ही है, आइए देखते हैं। इसमें हमें दिया हुआ है कि ये हमारे ऑर्डर्ड पेयर हैं और ये दोनों ऑर्डर्ड पेयर इक्वल है। बोल रहा है x upon three plus one comma y minus two upon three, एक ऑर्डर्ड पेयर ये है और ये ऑर्डर्ड पेयर इक्वल है five by three comma one by three के। What is the value of x and y? तो दो ऑर्डर्ड पेयर तभी इक्वल हो सकते हैं अगर पहला एलिमेंट पहले एलिमेंट के इक्वल है। तो इसका पहला एलिमेंट कौन है? X upon three plus one, और उस वाले ऑर्डर्ड पेयर का पहला एलिमेंट कौन है? फाइव बाई थ्री। ओके, यहां एलसीएम लिया, थ्री हो गया, x plus three is equals to five by three, three से थ्री कैंसिल हो गया, x will be equal to five minus three is two, x की वैल्यू टू होगी। और y की वैल्यू देखने के लिए इसका सेकंड एलिमेंट लेना होगा, that is y minus two by three, तो इस वाले ऑर्डर्ड पेयर का भी सेकंड एलिमेंट ही लेना होगा, that is one by three. यह एलसीएम लिया, थ्री हो गया, this is three y minus two is equals to one by three, three से three cancel, three y is equals to minus two उधर जाएगा प्लस टू, दो और एक तीन, and y is equals to three one जा थ्री। Y की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन हो जाएगी। उम्मीद है क्लैरिटी आपको आ गई होगी कि कैसे दो इक्वल ऑर्डर्ड पेयर को हम लोग इक्वेट कर रहे हैं, पहला वाला एलिमेंट पहले वाले एलिमेंट के साथ और दूसरा वाला एलिमेंट दूसरे वाले एलिमेंट के साथ। ओके, इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस, देखते हैं क्या है। बोला है set A has three element. Okay, set A क्या है वो तो हमें नहीं पता, लेकिन number of element in set A is equal to हमें दिया हुआ है थ्री। ओके, सेट बी हमें दिया हुआ है, एक सेट बी हमें दिया हुआ है, इसके अंदर एलिमेंट है तीन कॉमा चार कॉमा पांच, यानी मैं बोल सकता हूं number of element set B में भी कितने, एक दो तीन, तीन एलिमेंट है। Okay, find the number of element in A cross B. तो number of element in A cross B क्या होगा? तो अभी अभी आपको पढ़ाया था ए क्रॉस बी में नंबर ऑफ एलिमेंट कैसे निकालेंगे, number of element in A multiply by number of element in B. Number of element in A कितने हैं थ्री और number of element in B कितने हैं थ्री, थ्री थ्री सा नाइन। यानी जब आप ए क्रॉस बी लिखोगे, हमें लिखना नहीं है क्योंकि उसने ए क्रॉस बी नहीं पूछा, उसने पूछा है number of element A cross B में कितना होगा। यानी जब भी आप ए क्रॉस बी लिखोगे तो वहां नाइन एलिमेंट्स आएंगे और हर एलिमेंट की शक्ल ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में आपको देखने के लिए मिल जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस। यहां हमारे पास दो सेट दे रखे हैं, यहां हमारे पास दो सेट दे रखे हैं। पहला सेट है जी, जी के अंदर एलिमेंट है सेवन कॉमा एट, एक सेट है एच, इसके अंदर एलिमेंट है five comma four comma two. Okay, find G cross H. अगर मुझे जी क्रॉस एच लिखना है तो इसके अंदर मैं ए कॉमा बी की फॉर्म में एलिमेंट डालना चाहता हूं, यानी ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में, but A belongs to G. पहला एलिमेंट जो है वो जी से बिलोंग कर रहा हो and B belongs to H. B किससे बिलोंग कर रहा हो? एच से। ओके, आओ जी क्रॉस एच लिखते हैं, जी क्रॉस एच। अब पहला एलिमेंट हमें जी से उठाना है तो सेवन उठा लेते हैं, सेवन का पेयर इन सबके साथ, seven comma five, seven comma four and seven comma two. फिर एट का पेयर इन सबके साथ, eight comma five, eight comma four और eight comma two. This is what, this is our G cross H. ये हमारा जी क्रॉस एच है, ठीक है। ओके, अगर मुझे एच क्रॉस जी लिखना है, एच क्रॉस जी वो भी तो पूछा है, तो एच क्रॉस जी में भी हम ए कॉमा बी के फॉर्म में एलिमेंट को डालना चाहते हैं सच that, लेकिन इस बार ए जी से बिलोंग ना करते हुए किससे बिलोंग करेगा? एच से। A belong to H and B belongs to, और सेकंड वाला जो एलिमेंट है वो किससे बिलोंग करेगा? B belongs to G, B belong करेगा जी से। यानी जब आपको एच क्रॉस जी लिखना है तो अब आपको जो पहला एलिमेंट है वो एच से उठाना है, यानी यहां से उठाना है। तो फाइव का पेयर सेवन के साथ, फिर एट के साथ, फाइव कॉमा सेवन और फाइव कॉमा एट। उसके बाद फोर का पेयर सेवन के साथ, फोर कॉमा सेवन और फोर कॉमा एट, और उसके बाद टू का पेयर सेवन के साथ एंड देन एट के साथ, two comma seven and then two comma eight. This is the value of H cross G. और आप बहुत अच्छे से देख पा रहे हो कि ये दोनों वैल्यूज हमारी बराबर नहीं है, यानी G cross H is not equal to H cross G. ये दोनों अलग-अलग सेट्स हैं, सिर्फ नंबर ऑफ एलिमेंट्स ही हमारे सेम है। उम्मीद है क्लैरिटी आ गई होगी। Please pause the video and note. इसी के साथ साथ आगे बात करेंगे। ओके, इसी के साथ साथ हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है, इसमें हमें बताना है state whether each of the following statement are true और फॉल्स। आपको सिर्फ इतना बताना है कि आपको ये जो वन टू थ्री तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं ट्रू है या फॉल्स है। If the statement is false, अगर स्टेटमेंट फॉल्स है, rewrite the given statement correctly, तो उसको सही से आपको लिखना है। ओके, पहला वाला स्टेटमेंट देखते हैं। पहला वाला स्टेटमेंट हमारे पास P है, P में एलिमेंट्स है m, n, यानी नंबर ऑफ एलिमेंट P में टू है। Q देखते हैं, Q में है n, m, यानी नंबर ऑफ एलिमेंट Q में भी टू है। इसका मतलब अगर आप P cross Q लिखोगे तो उसमें एलिमेंट जो होंगे वो number of element in P multiply by number of element in Q। P में है दो, Q में है दो, टू टू जा फोर। P cross Q में चार एलिमेंट होने चाहिए, जबकि आप यहां देख रहे हो P cross Q में सिर्फ दो ही एलिमेंट है। ये एक दो तीन चार काउंट मत कर लेना, पूरा ऑर्डर्ड पेयर एक काउंट करा जाएगा, तो दो ही एलिमेंट है। सो दिस इज फॉल्स, ये पूरी तरीके से गलत है, हमें चार एलिमेंट यहां पर चाहिए थे। सेकंड देखते हैं, if A and B are non empty set, अगर A और B हमारे नॉन एम्प्टी सेट है, okay, then A cross B is a non empty set, सही है, जिसका ऑर्डर्ड पेयर x, y होगा, x बिलोंग करेगा A से, y बिलोंग करेगा B से। तो this is nothing, this is the definition of Cartesian product, ये कार्टेशियन प्रोडक्ट की डेफिनेशन है और बिल्कुल करेक्ट है, तो दिस इज ट्रू, ये बिल्कुल ठीक है। थर्ड वाला देखते हैं, अगर A वन कॉमा टू है और B थ्री कॉमा फोर है, then A cross B intersection Q is equal to five. हाँ जी, मैंने आपको बताया था अगर आप B इंटरसेक्शन फाइव, कल पढ़ाया था मैंने ऑपरेशन ऑन सेट्स में, अगर आप किसी का भी इंटरसेक्शन एम्प्टी सेट के साथ लोगे तो इट इज नथिंग, ये फाइव ही आएगा। और अब ये बोल रहा है A cross B intersection five, तो B इंटरसेक्शन फाइव तो फाइव आएगा, और किसी भी एलिमेंट का क्रॉस अगर आप फाइव के साथ करते हो तो आंसर विल बी फाइव। तो दिस इज ट्रू, ये बिल्कुल सही है। ठीक है, उम्मीद है क्लैरिटी आ गई होगी, समझ में आ गया होगा। इसी के साथ मैं आगे बढ़ता हूं। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है ये, तो ये तो मैंने अभी आपको बिल्कुल लास्ट में समझाया था, एक बार दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूं। मैंने क्या बोला था, अगर आपके पास कोई सेट ए है, A is non empty set, A is non empty set, अगर आपके पास ए कोई नॉन एम्प्टी सेट है, then A cross A cross A आपको लिखना है, तो इसके अंदर ऑर्डर्ड पेयर की जगह ऑर्डर्ड ट्रिपलेट आएगा, A comma B comma C and such that A comma B comma C belongs to A. ये तीनों के तीनों आपके किससे बिलोंग कर रहे होंगे, ए से बिलोंग कर रहे होंगे। तो ये चीज मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। अगर आपका ए कोई नॉन एम्प्टी सेट है तो ए नॉन एम्प्टी सेट के लिए अगर आपको A cross A cross A लिखना है तो A cross A cross A में जो एलिमेंट आएगा वो ऑर्डर्ड पेयर नहीं आएगा। पेयर में दो एलिमेंट होते हैं या तीन है, ए बी सी, तो A comma B comma C का फॉर्मेट आएगा और तीनों के तीनों सेट ए से बिलोंग कर रहे होंगे। आइए इसको कंप्लीट करते हैं।
और एक क्लैरिटी के लिए मैं आपको ये बता दूं, नंबर ऑफ एलिमेंट ए में हमारे पास दो हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ एलिमेंट ए में हो गए दो, तो जब आप ए क्रॉस ए क्रॉस ए लिखोगे, इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट होने चाहिए एट, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, है ना, आठ एलिमेंट होने चाहिए। आइए लिखते हैं। तो ए है हमारे पास माइनस वन कॉमा वन। अब मुझे लिखना है ए क्रॉस ए क्रॉस ए, तो पहला ऑर्डर्ड ट्रिपलेट जो होगा वो ले लेते हैं minus one minus one minus one, ठीक है। दूसरा होगा वन वन वन, ठीक है। अब एक माइनस वन रखते हैं और दो वन, तो एक माइनस वन और दो वन, ऐसे दो और बन सकते हैं, कैसे, वन माइनस वन वन, ठीक है। अब माइनस वन को उधर शिफ्ट कर देते हैं, one one minus one, clear है। इन तीनों में एक माइनस वन है। अब एक वन रखते हैं और दो minus one, one minus one minus one, okay. One को उधर शिफ्ट कर देंगे, minus one one minus one, और अब वन को लास्ट में शिफ्ट कर देंगे, माइनस वन माइनस वन और वन। तो ये आप चेक कर लो, टोटल आठ हो रहे होंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। तो A cross A cross A is this, ठीक है। उम्मीद है क्लैरिटी आ गई होगी। Please note, please pause the video and note it, important है ये, इलेवेंथ रेगुलर में अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। ओके, इसी के साथ अब हम लोग आगे बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। नेक्स्ट इज दिस, बहुत अच्छा और जबरदस्त क्वेश्चन है, इसको समझेंगे, पढ़ेंगे और उसके बाद देखेंगे ये क्या है। This is what, this is A cross B. आपको एक क्रॉस कार्टेशियन प्रोडक्ट दे रखा है, A comma X, A comma Y, B comma X, B comma Y, find A and B. तो बहुत आसान हो गया। क्यों हो गया हम जानते हैं, if A and B are non empty sets, If A and B are non empty sets, अगर ए और बी नॉन एम्प्टी सेट्स हैं और आपको ए क्रॉस बी लिखना है तो उसमें ए कॉमा बी की फॉर्म में एलिमेंट आते हैं सच that ए आता है सेट ए से और बी आता है सेट बी से। इसका मतलब ये जो ए क्रॉस बी लिखा हुआ है इसमें पहला एलिमेंट सेट ए से आया होगा, सेट ए से आया होगा, यानी ये ए ए बी बी रिपीट होना नहीं चाहिए, यानी ए कॉमा बी, और दूसरा एलिमेंट बी से आया होगा यानी एक्स कॉमा वाई। ये हो गए हमारे ए और बी। उम्मीद है क्लियर आ गया। चेक कर लो चाहो तो। Number of element set A में कितने हैं? दो हैं। Number of element set B में कितने हैं? दो हैं। और ए क्रॉस बी कितना हो गया? टू टू जा फोर, चार एलिमेंट है, एक दो तीन और चार। ठीक है, ओके। इसी के साथ साथ हम आगे बढ़ते हैं। तो अब हम उल्टे भी चल रहे हैं, यानी रिवर्स ऑर्डर में भी हम सीख गए। आप मुझे दो नॉन एम्प्टी सेट दो ए और बी, मैं उसका कार्टेशियन प्रोडक्ट भी लिख दूंगा। और अगर आपने मुझे कार्टेशियन प्रोडक्ट दे दिया तो मैं ए और बी में क्या क्या एलिमेंट है वो भी बता दूंगा। Okay, next question is, next is this. ये क्या है समझते हैं पहले, उसके बाद क्वेश्चन करेंगे। यहां हमें ए सेट दे रखा है, बी सेट दे रखा है, सी सेट दे रखा है, डी सेट दे रखा है। ओके, आपको वेरीफाई करना है, तो पहले मैं पहला ले रहा हूं। पहले का आ, मुझे लेना है A cross B intersection C is equal to A cross B intersection A cross C. इसको मुझे प्रूफ करना है, इसको मुझे वेरीफाई करना है। Okay, A cross B intersection C is equal to A cross B intersection A cross C. तो पहले मैं एलएचएस पे काम करूंगा। एलएचएस में मुझे दिख रहा है बी इंटरसेक्शन सी एक सेट है, तो what is B intersection C वो देख लेते हैं। ये है हमारा बी और ये है हमारा सी। इंटरसेक्शन का मतलब होता है कॉमन एलिमेंट। तो बी के अंदर है वन टू थ्री फोर, सी के अंदर है फाइव और सिक्स। क्या इन दोनों में कुछ भी कॉमन है? ना। तो बी इंटरसेक्शन सी तो आ गया हमारा फाइव। और अब आप जानते हो अगर आप A cross B intersection C चाहते हो तो आप A cross B intersection C is five, five चाहते हो, और ए का क्रॉस फाइव के साथ किसी भी सेट का एम्प्टी सेट के साथ जो कार्टेशियन प्रोडक्ट है वो कितना होता है? फाइव होता है। तो इसका एलएचएस कितना आ गया हमारा? एलएचएस आ गया फाइव। अब मैं बात करता हूं आरएचएस पे। आरएचएस की बात करते हैं और आरएचएस के लिए पहले मुझे ए क्रॉस बी लिखना पड़ेगा। ए क्रॉस बी, ए और बी, तो ए के पास हमारा वन है, तो वन का पेयर बनाते हैं, one comma one, one comma one, one comma two, one comma three और वन कॉमा फोर। उसके बाद पेयर बनेगा टू के साथ, two comma one, two comma two, two comma three और two comma four. This is what, this is our A cross B. अब हमें चाहिए A cross C, A cross C, A cross C देखते हैं। This is A and this is C. A cross C उठाते हैं, one comma five, one comma six, okay, next is two comma five और टू कॉमा सिक्स। ये हो गया हमारा A cross C, A cross B हो गया और ए क्रॉस सी हो गया। अब इन दोनों में intersection, A cross B intersection A cross C, क्या इन दोनों में कुछ भी कॉमन है? One comma one, one comma two, one comma three, one comma four, two comma one, two comma two, two comma three, two comma four, जो कहीं भी यहां नहीं है, यानी इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है। L H S is equal to R H S, hence proof. L H S किसके इक्वल कर दिया? आर एच एस के। एल एच एस भी फाइव आ रहा था और आर एच एस भी फाइव आ रहा था, ये हमारा प्रूफ हो गया। Okay, A cross C is a subset of B cross D. A cross C B cross D का सबसेट होगा, तो हमारे पास ए क्रॉस सी तो ये लिख के लिखा हुआ है, this is A cross C, A cross C रखा रहने देते हैं। पहले हम बी क्रॉस डी निकाल देते हैं, B cross D, B cross D निकालते हैं, क्या होगा? This is B and this is D. B cross D निकालें तो one comma five, one comma six, one comma seven, one comma eight, इसी तरीके से टू के साथ two comma five, two comma six, two comma seven और टू कॉमा एट, ओके। इसी तरीके से थ्री के साथ three comma five, three comma six, three comma seven और थ्री कॉमा एट, और इसी तरीके से फोर के साथ four comma five, four comma six, four comma seven और फोर कॉमा एट। ये सेट पूरा लिख गया हमारा बी क्रॉस डी। अब ए क्रॉस सी, ए में वन कॉमा फाइव है, क्या यहां भी वन कॉमा फाइव है? One comma six, one comma six भी है, two comma five, two comma five भी है, टू कॉमा सिक्स, टू comma six भी है। इसका मतलब ए क्रॉस सी इससे ही निकला है, मतलब ये इसका सबसेट होगा, हेंस प्रूफ। ओके, उम्मीद है क्लैरिटी आ गई होगी, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ रहा हूं आगे की तरफ। Please pause the video and note it, इसको पॉज करिए और इसको नोट करिए। चलिए अब इसी के साथ साथ हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट इज दिस, ये क्या है देख लेते हैं। ये बोल रहा है ए, ए है हमारे पास वन कॉमा टू, ठीक है, बी है हमारे पास three comma four, okay. Write A cross B, A cross B लिखना है तो ये तो आसान हो गया। ए क्रॉस बी अगर मैं लिखना चाहता हूं तो ऑर्डर्ड पेयर, लेकिन पहला एलिमेंट ए से उठाऊंगा, यानी one comma three and then one comma four, फिर two comma three and then two comma four. ये आ गया हमारा A cross B. How many subset will A cross B have, ठीक है, तो number of element in A cross B, A cross B में नंबर ऑफ एलिमेंट कितने, एक दो तीन चार, चार नंबर ऑफ एलिमेंट है। कितने सबसेट बनेंगे, number of subset, नंबर ऑफ सबसेट हम सब जानते हैं सबसेट लिखने का जो फॉर्मूला है वो टू की पावर एन है, दैट इज टू की पावर फोर, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन। तो इसके सोलह सबसेट आएंगे जिनको आप आसानी के साथ पहले पहले का पेयर बना के दूसरे दूसरे का पेयर बना के एम्प्टी सेट और वो पूरा लिख सकते हो। तो उम्मीद है ये क्लियर हो गया होगा। इसी के साथ मैं आगे बढ़ता हूं, आगे बात करता हूं, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट इज दिस, इसको देखते हैं क्या है। A and B be the two sets, A और बी दो सेट्स हैं। Number of element in A, A में नंबर ऑफ एलिमेंट थ्री है, number of element in B, B में नंबर ऑफ एलिमेंट टू है, ओके। यानी number of element in A cross B अगर मुझे चाहिए होंगे तो number of element in A multiply by number of element in B करूंगा। Number of element in A is three, number of element in B is two, three two जा सिक्स, यानी ए क्रॉस बी में छह एलिमेंट होने वाले हैं, ठीक है जी, समझ में आ गया। ए क्रॉस बी में होने वाले हैं छह एलिमेंट। अब ये बोल रहा है अगर x comma one, y comma two और z comma one are in A cross B, यानी जब आपने ए क्रॉस बी लिखा होगा, जब आपने ए क्रॉस बी लिखा होगा तो उस ए क्रॉस बी के अंदर कुछ एलिमेंट ये होंगे, x comma one, y comma two, okay, और z comma one, z comma one. अभी इसके अंदर एलिमेंट और भी हैं, कुछ एलिमेंट ये होंगे। Find A and B, A और बी आपको बताना है where x y z are distinct element. अब देखो हमारे ए क्रॉस बी के अंदर चाहिए हमें कितने एलिमेंट, छह एलिमेंट चाहिए, यहां तीन है, ओके। अब x y z, x का पेयर हमने वन के साथ ले लिया है ना, तो ऐसा लग रहा है कि भाई पहला एलिमेंट तो तुम ए से उठाते हो ना, पहला एलिमेंट ए से उठाते हो, तो सेट ए में एक्स होगा, वाई होगा और जेड होगा। पहला एलिमेंट ले लो, एक्स ले लो, वाई ले लो, जेड ले लो, और बी के अंदर वन होगा और टू होगा दूसरा एलिमेंट, ठीक है। अब देखो नंबर ऑफ एलिमेंट ए में कितने, तीन है, नंबर ऑफ एलिमेंट बी में कितने, दो है, सही है। यानी हम अगर मुझसे पूछा जाए ए और बी तो ए और बी होंगे, और अगर मुझसे पूछा जाए ए क्रॉस बी पूरा लिखो तो एक्स कॉमा वन और एक्स कॉमा टू भी आएगा, वाई के साथ वाई कॉमा वन और वाई कॉमा टू भी आएगा, जेड के साथ जेड कॉमा वन और जेड कॉमा टू भी आएगा। ये हमारा पूरा कंप्लीट सेट होगा। तो सिर्फ अगर मुझे डेफिनेशन भी क्लियर है तो मैं पूरा कंप्लीट कार्टेशियन प्रोडक्ट भी लिख पा रहा हूं, सेट ए भी बता पा रहा हूं क्या होगा और सेट बी भी बता पा रहा हूं। Okay, please pause the video and note it.
अब इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन इज दिस, ये क्या है? अब ये हमें बोल रहा है कि हमारे पास एक कार्टेशियन प्रोडक्ट है ए क्रॉस ए, उसके अंदर नौ एलिमेंट है। Number of element in A cross A is equal to nine है, ठीक है, among which are found minus one comma zero. और ए क्रॉस ए जब आप लिखोगे, जब आप ए क्रॉस ए लिखोगे तो उन नौ में से, उन नौ में से दो एलिमेंट आपको दिए हुए हैं, एक है माइनस वन कॉमा जीरो और एक है जीरो कॉमा वन, ठीक है, okay. Find the set A, आपको सेट ए बताना है, ए सेट क्या होगा और ए क्रॉस ए के रिमेनिंग एलिमेंट क्या होंगे वो बताने हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सिर्फ वही ये लोग, वही स्टूडेंट ये क्वेश्चन कर पाएंगे जो कार्टेशियन प्रोडक्ट की डेफिनेशन को बहुत अच्छे से समझे हुए हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, तो इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। अब हमें यहां क्लियरली ये पता पड़ रहा है कि number of element in A cross A equal to nine है, ठीक है, और ए क्रॉस ए में जो नौ एलिमेंट होने वाले हैं उसमें से दो एलिमेंट हैं। अब देखो यहां पर बहुत क्रिस्टल क्लियर मैं ये बता सकता हूं कि ए जो है, ए के पास जो नंबर ऑफ, अच्छा ए क्या होगा वो छोड़ो, नंबर ऑफ एलिमेंट जो ए में होंगे वो डेफिनेटली थ्री ही होंगे, तभी ए क्रॉस ए में नौ हुए होंगे, क्योंकि number of element in A cross A अगर निकालोगे तो बोलोगे number of element in A multiply by number of element in A, तभी तो ये थ्री इंटू थ्री नाइन हुआ होगा। तो ये बात तो पक्की है कि ए के पास तीन एलिमेंट है, ठीक है। अब ए के पास तीन एलिमेंट है, ये आइडिया हो गया। अब वो तीन एलिमेंट में से जीरो, माइनस वन और वन, ये दिख ही रहे हैं हमें, तो बहुत क्रिस्टल क्लियर वाली बात हो गई कि जो तीन एलिमेंट होंगे हमारे पास वो minus one, zero, minus one, zero और वन भी होंगे, है ना। माइनस वन हो गया, जीरो हो गया और वन हो गया, माइनस वन, जीरो और वन, इस ए सेट में ये तीन एलिमेंट होंगे, ठीक है। चेक कर लो। अगर अब मुझे ए क्रॉस ए लिखना है, मैं अपनी तरफ से लिख रहा हूं ए क्रॉस ए, अब इसके अंदर क्या क्या आएगा, ए क्रॉस ए के अंदर क्या आएगा, ओके पेयरिंग ले लेते हैं। तो सबसे पहले तो माइनस वन कॉमा जीरो, फिर minus one comma minus one, फिर माइनस वन कॉमा वन। एक तो इस माइनस वन के साथ हो गया minus one comma zero, minus one comma one, minus one comma minus one, और हो जाएगा zero comma minus one, zero comma zero और जीरो कॉमा वन। एक हो जाएगा one comma minus one, one comma zero और वन कॉमा वन। ये हो जाएंगे हमारे पास नौ एलिमेंट। तो ए क्रॉस ए के बचे हुए एलिमेंट आपके ये हैं और ए में होंगे माइनस वन, जीरो और वन। इस क्वेश्चन का आंसर भी हम सिर्फ डेफिनेशन की वजह से दे पाए, बाकी हम इसका आंसर शायद नहीं दे पाते, सिर्फ डेफिनेशन की वजह से इसका आंसर दे पाए। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। इसी के साथ मैं आगे बात करता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
और ये था हमारा last, thank you very much. तो आज की वीडियो में मैंने आपको पहले भी बताया था, डायरेक्ट टीचर्स फंक्शंस पे आ जाते हैं और फिर फंक्शंस पूरी इलेवेंथ की मैथमेटिक्स और ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स पे चलता है। तो फंक्शंस पे जाने से पहले हम लास्ट के तीन स्टेप मिस नहीं कर सकते। आज हमने ऑर्डर्ड पेयर समझा, फिर आगे बढ़े कार्टेशियन प्रोडक्ट समझा, डिटेल में क्वेश्चन करें, अब Relation समझेंगे एंड then उसके बाद हम फंक्शंस पे आएंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। ऑर्डर्ड पेयर का कॉन्सेप्ट और आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट का कॉन्सेप्ट बहुत क्रिस्टल क्लियर हुआ होगा। इस वजह से वीडियो को शेयर करें ताकि और भी लोग ज्यादा से ज्यादा सीख पाए। लाइक कीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया हुआ है तो। Thank you very much. अल्लाह हाफिज टू ऑल।